हलो ओपी क्लास इसके डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनहा स्वागत है आज हम लोगों को पढ़ने हैं 29-39-2020 के Most Expected Current Affairs चलिए सुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न पहला प्रश्न है भारत सरकार द्वारा Transgender बैक्तियों के लिए राश्य पोर्टल लॉंच किया गया है इस पोर्टल को किस रूल के तहट बिक्सित किया गया है तो हाल ही में 25 नवंबर 2020 को भारत सरकार ने Transgender के लिए National Portal for Transgender Person नाम से एक पोर्टल लॉंच किया है इस पोर्टल के तहट Transgender पहचान पत्र बब प्रमार पत्र के लिए उनलाइन आवेदन कर सकते है सामाजिक नियावा अधिकारता मंत्री थावर्चंद गहलोत ने इस पोर्टल को लॉंच किया है बात की जाए ट्रांसजेंडरों की तो 15 अपरल 2014 को भारत में तीसरे लिंग को माननता प्रदान की गई थी बर्स 1998 में मध्य प्रदेश से सबनम मौसी पहली Transgender विधायक बनी थी चलिए देखते हैं हमाराज का दूसरा प्रस्न धूसरा प्रस्न है है थावर्चंद गहलोत ने किस सहर में गरिमा ग्रह a shelter home for transgender persons का उदगाटन किया है तो हाल ही में थावर्चंद गहलोत ने ट्रांसजेंडरों के लिए एक online पोर्टल लॉंच किया तथा एस shelter home for transgender person नाम से गरिमा ग्रह का उदगाटन गुजरात के बढ़ोधरा में किया है चलिए देखते हैं हमाराज का तीसरा प्रशन तीसरा प्रशन है PM Modi ने हाल ही में तीसरे Global Renewal Energy Investment Re-Invest यानि RE-Invest 2020 का उदगाटन किया है RE-Invest 2020 के लिए विशय क्या था तो हाल ही में 26 नवंबर 2020 को भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने तीसरे Global Renewal Energy Investment का उदगाटन किया है जिसका विशय था Innovation for Sustainable Energy Transition यानि Sustainable Energy Transition के लिए नवाचार यह तीसरा वैशविक नवी करणिये उर्जा निवेश से संबंधित उदगाटन था इसके पहले इसका पहला आयोजन वर्ष 2015 में तथा दूसरा आयोजन वर्ष 2018 में किया गया था भारत ने बर्ष 2022 तक नभी करणिये उर्जा के तहत 175 गीगावाट तथा बर्ष 2030 तक 450 गीगावाट पानी का लक्ष रखा है तीसरे ग्लोबल रिन्यूबल एनरजी इन्वेस्टमेंट के तहत पार्टनर देश ऑस्टेलिया, फ्रांस, डेनमार्क, माल लीब, जर्मनी, यूके तथा यूरेपिये संग थे इसके अलाबा तीसरे Global Renewal Energy Investment के लिए पार्टनर राज, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजिस्थान तथा तमिल नाडू थे चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रशन चौथा प्रशन है किस देश के साथ भारत ने हाल ही में जैब विविदता सर्रक्षन और परियावन सर्रक्षन पर एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं भारत की तरफ से इश ग्यापन पर प्रकाश जावड़े करने तथा फिल्लेंड की तरफ से क्रिष्टा मिक कौन ने हस्ताक्षर किये हैं बात की जाए जैब विविदता की तो जैब विविदता सब्द का पहला परियोग रेमंड एफ डैश मैंड ने अपनी एक पुष्टक डिफरेंड काइंट ओफ एक कंट्री में बर्स 1968 में किया था भारत में जैब विविदता से संबंधित कुल चार होट स्पोट हैं जिन में पश्मी घाट, पूरिबी हिमालय, इंडो बर्मा तथा सुन्डा लेंड सामिल हैं जैब मंडल आरक्षित छेतर भारत में नीलगिरी को कहा जाता है चलिए, देखते हैं हमारा आज का पांचबा प्रश्ण पांचबा प्रश्ण है, किस बैंक ने हाल ही में SMES और स्टार्ट अप्स का समर्थन करनी के लिए इन्वेंट पिन्योर चेंबर आफ कॉमर्स एंड इंडस्टीज यानि ICCI के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं तो हाल ही में HDFC बैंक ने SMES और स्टार्ट अप्स का समर्थन करनी के लिए इन्वेंटी बै पिन्योर चेंबर आफ कॉमर्स एंड इंडस्टीज यानि ICCI के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं चलिए देखते हमारा आज का चटबा प्रश्ण भारतिय आइटी उद्योग के पिता फकीर चंद कोहली का हाल ही में निधन हो गया है तो हाल ही में भारतिय आइटी उद्योग के पिता कहे जाने वाले फकीर चंद कोहली का निधन हो गया है वे TCS यानि Tata Consultancy Service कमपनी के संस्दापक थे बात कीजा फकीरचंद कोहली की तो इनका जन्म 19 मार्च 1924 को ततकालिन पेशावर में हुआ था ये TCS के संस्थापक थे तथा TCS के पहले CEO भी थे बात कीजा फकीरचंद कोहली के पद्म भूशन की तो इन्हें वर्ष 2002 में पद्म भूशन से भी सम्मानित किया गया था इन्होंने बर्ष 1979 में TCS की सुरूबात की थी चलिए देखते हमारा आज का सात्वा प्रशन सात्वा प्रशन है सादिक अल महदी का हाल ही में निधन हो गया है वह किस देश के पूर्व प्रधान मंतरी थे तो हाल ही में सुडान के पूर्व प्रधान मंतरी सादिक अल महदी का निधन हो गया है सादिक अल महदी अरब के किसी देश के ऐसे प्रधान मंतरी है जिनका निधन COVID-19 की बज़े से हुआ है उन्हें हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात के एक अस्पताल में भर्धी किया गया था और बे कोरोना से पॉजिटिव पाए गये थे लेकिन 84 वर्ष की आयू में उनका निधन हो गया है सादिक अलमहदी सूडान के दो बार प्रधान मंतरी वने एक बार बर्ष 1966 सरशट में जबकि दूसरी बार बर्ष 1986 से 1989 तक प्रधान मंतरी रहे थे 1989 में सादिक अलमहदी को सेना ने सत्ता परिवर्टन करके उन्हें उनके पद से हटा दिया था चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवा प्रशन आठवा प्रशन है जेम्स बॉल फैंशन का हाल ही में निधन हो गया है वे निम्न लिखित मैंसे किस संगठन के पूर्व अध्यक्ष थे तो हाल ही में विश्व बैंक के पूर्व अध्यक्ष जेम बॉलफेंशन का निधन हो गया है बे बर्स 1995 से बर्स 2005 तक 10 वर्ष के लिए विश्व बैंक के अध्यक्ष थे जेम्स बॉल्फेंशन का जन्म उस्टेलिया में हुआ था लेकिन उन्होंने अमेर्का की नागरिकता बर्स 1980 में गरहन कर ली थी जेम्स बॉल्फेंशन बकील इन्वेस्टमेंट बैंकर तथा अर्थ सास्त्री थे बे विश्व बैंक के नौबे अध्यक्ष बनाए गए थे बर्स 1996 में जेम्स बॉल्फेंशन ने 27 सबसी गरीब देशों को 53 बिलियन डॉलर का रण मुहया कराया था बात की जाये विश्व बैंक की तो विश्व बैंक की इस्थापना बर्स 1944 में हुई थी इसका मुख्याले वाशिंटन डीसी में हैं वर्तमान में विश्व बैंक में 139 सदस्य देश हैं जबकि विश्व बैंक के वरतमान अध्यक्ष डेविड मालपास हैं चलिए देखते हैं हमारा आज का नौबा प्रश्ण है विश्व बैंक का मुख्यालय कहा है तो विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंग्टन डी सी में है वाशिंग्टन डी सी में डी सी का फुल फॉर्म डिस्टिक ओफ कोलंबिया होता है चलिये देखते है हमारा आज का अंतिम प्रश्न तो हाल ही मैं गोवाराज में महलाओं की सुरक्षा के लिए वर्शेप हेल्प लाइन नंबर 78-75-75-777 की सुरूबात की है बात की जाए गोवा राज की तो गोवा राज के वर्तमान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत है जबकि राजपाल भगशीन कोश्यारी है गोवा छेतरफल की दरश्टी से भारत का सबसे छोटा राज है जबकि जनसंख्या की दरश्टी से चोथा सबसे छोटा राज है गोवा पर 450 से अधिक वर्शों तक पुर्तगालियों ने कबजा कर रखा था लेकिन 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगाली भारती उपनिवेश को गोवा को सौप कर चले गए थे गोवा की राजधानी परजी है जबकि गोवा का सबसे बड़ा नगर बासको डिगामा है 1510 इश्वी में पुर्तगालियों ने यूसुफ आदिल साज से गोवा को छीना था जबकि बर्श 1987 में गोवा भारत का 25 वा राज बना था चलिए देखते हमारा आज का कोशन अब दड़े 30 नबंबर 2020 का कोशन अब दड़े है सूडान की मुद्रा क्या है लीरा पॉंड रुफिया या फिर रियाल इसके अलाबा सैसन अब दड़े का कोशन है भारती आईटी उद्ध्योग के पिता कहे जाने वाले फकीर चंद कोहली का निधन हो गया है इन्होंने किस वर्स TCS की शुरूबात की थे दोनों प्रस्णों के जबाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं 28 नुम्बर 2020 का कोशन अब दड़े था किस भारती राज को गौट्स ऑन वन कंट्री के नाम से जाना जाता है तो भारत के किरल राज को गौट्स वन कंट्री कहा जाता है सही उत्तर देने वालों में सामल हैं नरेंद्र, सोनाली, बीरेंद्र तथा अंकिता सभी को बहुत बहुत बदाई